तो वेलकम है फ्रेंड्स, नमस्कार है आप सभी का। देखिए यह फॉर्म है Jharkhand diploma level CCE के लिए, ठीक है। 2023 में फॉर्म को अपने मोबाइल या लैपटॉप से आप कैसे भर पाएंगे वो हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए सबसे पहले आपको इस पेज पे आ जाना है। इस पेज का लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग डायरेक्टली आ सकते हैं इस पेज पे, ठीक है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन करना है और अगर आप मोबाइल से आना चाहते हैं तो आपको किस तरह से करना है, सबसे पहले अपना मोबाइल या लैपटॉप जो भी है गूगल खोल लीजिएगा, यहाँ पे सर्च मारिएगा जे एस एस सी, ठीक है। तो चलिए मैं आपको एक बार करके भी दिखा देता हूँ। जे एस एस सी सर्च मारने के बाद इसको आ जाएंगे और ये होम पेज पे क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। ये जो होम लिखा है झारखंड स्टाफ सिलेक्शन, इस पर क्लिक करना है। इसको क्लिक करने के बाद आपके सामने ये पेज आएगा। इस पेज को थोड़ा सा ऊपर उठाएंगे, यहाँ पे डेस्कटॉप साइट इधर आएंगे और ये डेस्कटॉप साइट पे आप लोग क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपका जो मोबाइल है वह कंप्यूटर की तरह वर्क करने लगे, ठीक है। और अगर आपका लैपटॉप है तो अब तो कोई परेशानी ही नहीं है। तो यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा डेस्कटॉप साइट, ठीक है। अब देखिए इसको ऊपर उठाएंगे और यहाँ पे लिखा है देखिए एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई, ठीक है। इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ पे आ जाएंगे। अब इसको उठाएंगे तो देखिए पहला नंबर पे जो ऑप्शन है आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन, ठीक है, फॉर jdlcce 2023, इस पर इधर अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है, ठीक है। राइट साइड में देखिए अप्लाई नाउ का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है। तो चलिए अप्लाई नाउ पे क्लिक करते हैं। ओके पे क्लिक कीजिएगा और ये आपके सामने फॉर्म इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं टाइप करना है, अभी आपको कुछ नहीं करना है। इसको देखिए यहाँ पे एक साइड में लिखा है रजिस्टर, ठीक है। ये रजिस्टर का ऑप्शन देख रहे हैं, इस रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो डायरेक्ट हम लोग रजिस्टर के ऑप्शन पे आ जाएंगे। ये आपका हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। उसके बाद इसको काट देना है, यहाँ पे कट कर दीजिएगा, ठीक है। और मैं डायरेक्टली आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यहाँ तक का लिंक दे दूंगा, ठीक है। आप लोग यहाँ से भी आ सकते हैं और जैसा प्रोसेस बताया वहाँ से भी आ सकते हैं। देखिए यहाँ पे आने के बाद क्या करना है, इसको ऊपर उठाएंगे, यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया गया है, ठीक है। इंस्ट्रक्शन को रीड कर लीजिएगा और यहाँ पे अपना पहले रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए यानी कि हिंदी में बोलते हैं पंजीयन, ठीक है, पंजीकृत। देखिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लिए, यहाँ बोला गया है कि register to get user ID and password, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम अपना फर्स्ट नेम डालना होगा। सबसे पहले अपना फर्स्ट नेम डालिएगा, जैसे कि अगर आपका नाम, मेरा नाम है SAGAR SAW, ठीक है। तो ये मैं यहाँ पे अपना फर्स्ट नाम डालूंगा सागर, और मिडिल नेम मेरा कोई भी नहीं है। अगर मेरा नाम होता सागर कुमार साव तो कुमार को मैं मिडिल नेम डालता, ठीक है। मेरा SAGAR SAW है डायरेक्टली, तो मैं डायरेक्टली लास्ट नेम डाल दूंगा, ठीक है। अगर किन्हीं का तीन नाम है, जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए राम मोहन महतो, तो राम ये हो गया फर्स्ट नेम, मोहन हो गया सेकंड नेम और ये आपका थर्ड नेम, ठीक है। और अगर केवल राम महतो है तो राम दीजिएगा, फिर महतो दीजिएगा। इस तरह से जो भी है, पवन सिंह, तो इस तरह से मतलब ये तो हो गया नाम, ठीक है। उसके बाद अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। जेंडर में आप अपना मेल फीमेल यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। फिर अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना है।
डेट ऑफ बर्थ डालने के लिए आप इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। मान लीजिए किसी का एक एक दो हज़ार एक है, ठीक है, सपोज that एक एक दो हज़ार एक है, तो जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा, ये दो अगस्त 2005 पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है, और यहाँ पे आप लोग डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लीजिएगा। किसी को परेशानी होती है तो मैं बता देता हूँ, यहाँ पे क्लिक करना है डेट ऑफ बर्थ वाले ऑप्शन पे, ठीक है। यहाँ पे नहीं आएगा, ये कैलेंडर का ऑप्शन देख रहे होंगे साइड में, ये कैलेंडर का ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ से अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। जैसे मैं इसको थोड़ा सा जूम करके बताता हूँ, 2005 पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है, और यहाँ पे पहले अपना फिर से 2005 पे क्लिक कीजिएगा ये, और यहाँ से ईयर सेलेक्ट करना है, ठीक है। ईयर इधर इस तरह से साइड पार कीजिएगा तो ये आपका इस साइड पीछे होगा, फिर इस साइड पीछे होगा और इस साइड आगे होगा, ठीक है। तो मैं दिखा दे रहा हूँ 2001 फरवरी एक का, ठीक है, चाहे 2 फरवरी 2001 का मैं दिखा दे रहा हूँ। सपोज that किसी का डेट ऑफ बर्थ मैंने इस तरह सेलेक्ट कर लिया, ठीक है, आपको भी सेलेक्ट कर लेना है और आपके टेंथ के मैट्रिक के अकॉर्डिंग होना चाहिए भाई, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर टाइप करना है, ठीक है, मोबाइल नंबर केवल टेन डिजिट ही टाइप करना है, इक्यानवे बानवे या फिर जीरो नहीं देना है, ठीक है। जो कोड होता है कोड नहीं देना है, केवल टेन डिजिट मोबाइल नंबर ही डालना है, फिर से उसी मोबाइल नंबर को डालना है, ठीक है। ये आपका इंपॉर्टेंट मोबाइल नंबर हो जाएगा जो आपके फ़ोन में हो, ठीक है, काम आएगा बहुत। ईमेल आईडी देना है, ठीक है, इसमें आपको ईमेल जाएगा, फिर दूसरी बार उसी ईमेल आईडी को री टाइप कीजिएगा कंफर्म करने के लिए, ठीक है। उसके बाद देखिए आपको यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। तो चलिए सारा कुछ मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पे जनरेट जनरेट ओटीपी पे क्लिक करने से पहले इस डिक्लेरेशन पे आपको क्लिक करना होगा I agree पे, ठीक है। I agree पे चलिए यहाँ पे टिक लगा देते हैं। उसके बाद आपको ये कैप्चा कोड यहाँ पे डालना होगा, ठीक है, ये कैप्चा कोड डालना होगा। तो चलिए डाल देते हैं, और अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से चेंज हो जाएगा कैप्चा। तो चलिए दिखाते हैं आपको करके। तो चलिए जनरेट ओटीपी पे क्लिक करते हैं। अब देखिए यहाँ पे कैप्चा कोड डालने के लिए आ गया, कैप्चा कोड डाल लेते हैं। अब कैप्चा कोड डाल के सबमिट पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बोला गया कि काइंडली, तो आपके ईमेल पे ओटीपी चला जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पे एंटर ओटीपी पे अपना ओटीपी डाल लेना है, आपके ईमेल में गया होगा एक ओटीपी, ठीक है। तो दोस्तों छः डिजिट का एक ओटीपी गया होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको वैलिड ओटीपी पे क्लिक करना है, ग्रीन वाले पे, फिर लिखना है OTP has been valid successfully, okay पे क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं, इसको ऊपर उठाएंगे और यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही वेरीफाई पे क्लिक करते हैं देखिए आपको यहाँ पे सारी डिटेल आने शुरू हो जाएंगी।
ठीक है, तो आपको ये जो साइड वाला ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है, करेक्टली यहाँ पे सब पे टिक लगाना है। अगर आपका सब कुछ सही है तो टिक लगाते जाइएगा इस तरह से, और अंत में आपको वेरीफाई का ऑप्शन देगा। चलिए दिखाता हूँ। तो सब कुछ टिक लगाने के बाद ये जो वेरीफाई का ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है, ठीक है, वेरीफाई के ऑप्शन पे। तो चलिए वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे आपको बोल रहा है प्लीज़ वेरीफाई, इसको पढ़ लेना है, ठीक है, और यहाँ पे क्लोज पे क्लिक कर देना है। चलिए नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं वेरीफाई पे। तो यहाँ पे हमको कुछ बोल, तो सबमिट के बटन पे फाइनली क्लिक कीजिएगा जब सब कुछ टिक लग जाएगा, ठीक है, तो आपको सबमिट का बटन देगा, सबमिट पे क्लिक करेंगे तब आपको फिर से ओके का बटन आएगा, ठीक है, इस तरह से आएगा अलर्ट ओके। तो इन्फॉर्मेशन सारे आपका सही है, जांच कर लेना है अच्छा से और ओके पे क्लिक कर देना है। अब देखते हैं आपके सामने एक नेक्स्ट पेज खुलेगा और इस पे जो है आपका लिखा गया है रजिस्टर सक्सेसफुली, आपका रजिस्टर हो गया है और रजिस्ट्रेशन नंबर इसको स्क्रीनशॉट मार लेना है, ठीक है, अपना एक स्क्रीनशॉट मार लीजिएगा। अब इसे ईमेल में गया ही होगा, फिर भी आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है इसका और इसको क्लोज कर देना है। अब देखिए आपका जो फॉर्म है वह पहला स्टेज पार कर लिया है, ठीक है, सारा कुछ यहाँ पे दिखा जाएगा, application detail, candidate personal detail, ये सारा कुछ नीचे में लिखा होगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे गो टू एप्लीकेशन पे क्लिक करना है, ठीक है। तो चलिए हम आपको करके दिखाते हैं। ये आपको इस तरह से लोड लेगा और ये आप आ जाएंगे, ठीक है। अब आपका इस टाइप से कुछ खुल जाएगा। अब आपको थोड़ा सा ऊपर उठा के मैं दिखा देता हूँ। इसको ऊपर उठाएंगे तो सबसे पहले आपको अपना पर्सनल डिटेल देना होगा, जो कि पर्सनल डिटेल आप दे चुके हैं। उसके बाद आपको अपना क्वालिफिकेशन डिटेल देना है, फिर आपको वैकेंसी सेलेक्ट करना है, ठीक है, फिर आपको पेमेंट करना है। तो ये सारे प्रोसेस हैं। चलिए हम आपको करके दिखाते हैं। देखिए पर्सनल डिटेल यानी कि व्यक्तिगत जानकारी में आपका एप्लीकेशन नंबर रहेगा, नेम रहेगा, जेंडर रहेगा, मोबाइल नंबर वगैरह रहेगा, ईमेल आईडी, जितनी भी चीज़ें आप रजिस्ट्रेशन के समय डाले थे सब आ जाएगा। मैंने हाइड किया है, ठीक है, सिक्योरिटी पर्पज से। तो सिक्योरिटी पर्पज बहुत इंपॉर्टेंट है यूट्यूब में, क्योंकि यूट्यूब का जो रूल है बहुत स्ट्रिक्ट है। देखिए आपको पूछा जाएगा कि are you citizen, Indian citizen, आप भारत के नागरिक हैं, तो यहाँ पे यस कीजिएगा, ठीक है। फिर पूछा जाएगा कि आप झारखंड के लोकल नागरिक हैं, तो यस कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है अपना जिला, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट ऑफ लोकल रेसिडेंट अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे कि मैं बोकारो का ही हूँ तो मेरा पहला ऑप्शन ही है बोकारो, ठीक है। इसको ऊपर उठाएंगे तो ऊपर मिल जाएगा, मैं बोकारो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर आपको मैरिटल स्टेटस, क्या आप विवाहित हैं, तो मुझे लगता है कि आप लोग विवाहित 90% कैंडिडेट नहीं होंगे, 10% होंगे। अगर हैं तो यस कर दीजिएगा, नहीं है तो अनमेरिड कर दीजिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, फिर यहाँ पे आपको अपना फादर नेम डालना है, फिर आपको अपना यहाँ पे मदर नेम डालना है, फिर रिजर्वेशन कैटेगरी देना है। रिजर्वेशन कैटेगरी में आप अगर आपके पास सर्टिफिकेट है, ठीक है, आवासीय जाति आय सॉरी जाति का सर्टिफिकेट है तो आप दे सकते हैं, जन नहीं तो आप कुछ भी कैटेगरी से हो, अगर आपके पास केवल स्थानीय सर्टिफिकेट है तो आप जनरल से भर ही सकते हैं फॉर्म को। जैसे कि मैं ओबीसी हूँ, बीसी वन हूँ, लेकिन मैं जनरल से फॉर्म को भरना पसंद करूँगा, क्योंकि झारखंड में मुझे लगता है जनरल मतलब मैं शुरू से ही जनरल में भरता आया हूँ फॉर्म, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने जनरल सेलेक्ट कर लिया है, आप जिस भी कैटेगरी से है उसको सेलेक्ट कर लेना है। फिर पूछा जाएगा कि आर यू फिजिकली हैंडीकैप, क्या आप शारीरिक रूप से दिव्यांग हैं या फिर विकलांग हैं? अगर हाँ तो यस कीजिएगा, नहीं है तो नो कीजिएगा। और यस तभी कीजिएगा जब आपके विकलांगता का प्रतिशत चालीस प्रतिशत से ज़्यादा हो, ठीक है। फिर पूछा जाएगा कि क्या आप एक एक्स सर्विसमैन हैं, तो यहाँ पे हैं तो यस कीजिएगा और नहीं है तो नो कीजिएगा, ठीक है। आर्मी, नेवी, एयरफोर्स किसी में भी हो तो यस कीजिएगा, नहीं है तो नो कीजिएगा। आगे देखते हैं, फिर आपको स्पोर्ट पर्सन, अगर आप स्पोर्ट पर्सन हैं, खिलाड़ी हैं, नेशनल लेवल पे या फिर इंटरनेशनल लेवल पे खेल चुके हैं तो यस कीजिएगा, नहीं है तो नो कीजिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ पे फिर आपको आइडेंटिफिकेशन डिटेल देना है। यहाँ पे आपको बोला गया है कि मार्क ऑफ विजुअलाइजेशन आइडेंटिफिकेशन, तो अपना यहाँ पे कोई मार्क दे, जैसे जैसे किसी के नाक में मोल होता है, ठीक है, तिल होता है, किसी के होंठ में होता है, किसी का पैर में कुछ, मतलब कोई निशानी देना है यार, ठीक है। आगे देखते हैं, दो को निशानी देना है। उसके बाद आपको अपना यहाँ पे applicant photo ID, applicant ID चुनना है, कोई भी एक, जैसे कि आधार कार्ड आप चुन सकते हैं, voter ID card, PAN card, driving licence है, ठीक है। आधार कार्ड का ऑप्शन दिया है नहीं जी, photo, passport, driving licence, PAN card, voter ID. दोस्तों यहाँ पे आधार कार्ड का ऑप्शन नहीं मिला है, ठीक है। बैंक पासबुक का मिला है, ड्राइविंग लाइसेंस का मिला है, पैन कार्ड का मिला है। जैसे कि मैं पैन कार्ड यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। आप लोग आधार कुछ भी हो, आधार कार्ड का तो ऑप्शन नहीं दिया है, आधार कार्ड का देगा अलग से। फिर यहाँ पे आपको नंबर देना है, जैसे कि अगर आप पैन कार्ड चुनेंगे तो पैन कार्ड का नंबर देना है, जैसे किसी का एम एन ई पी जितना भी होता है नंबर उसको देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको आपका वर्तमान पता देना है, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस यानी कि वर्तमान पता, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे कंप्लीट एड्रेस देना है, जैसे कि विलेज, फिर कॉमा देके पोस्ट ऑफिस, फिर कॉमा देके आपका पुलिस स्टेशन का नाम पीएस, फिर कॉमा देके डिस्ट्रिक्ट का नाम, फिर पिन कोड, ठीक है, इतना करना है। उसके बाद विलेज नाम देना है, स्पेशल विलेज का नाम। फिर आपको अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है, तो हमारा कंट्री तो इंडिया है यार, इसको नहीं देना चाहिए ऑप्शन। चलिए इंडिया मालूम होना चाहिए इतना चीज़ें ना। स्टेट फिर सेलेक्ट करना है हमारा झारखंड, आ जाइए झारखंड, कहाँ पे है ये झारखंड, ठीक है। आगे देखते हैं, फिर अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है फिर से, तो डिस्ट्रिक्ट जैसे कि हम सेलेक्ट कर लेते हैं बोकारो, आप अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे अपना पिन कोड डाल लीजिएगा। फिर पूछा जाएगा कि इज परमानेंट एड्रेस सेम, अगर आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस, ठीक है, वर्तमान पता और अस्थायी पता दोनों सेम है तो यस कीजिएगा, ये अपने ले लेगा। जैसे कि हम यस कर देते हैं तो देखिए मेरा परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस जो है दोनों सेम अपने आप फिल हो जाएगा, बोकारो वगैरह, ठीक है। उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो चलिए हम आपको करके दिखाते हैं। दोस्तों अगर बाई चांस आपका जो है पेज साइड हो जाता है, हट जाता है, तो आपके ईमेल में गया होगा यूजर आईडी और पासवर्ड, वहाँ से डाल के आप लोग फिर से लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और लॉगिन हो जाएंगे, ठीक है। और सब कुछ फिर से उसी तरह से डाल लीजिएगा, क्योंकि जब आप मिनिमाइज करेंगे तब आपको हो सकता है पेज हट जाए, ठीक है। तो लॉगिन कर सकते हैं उस तरह से। तो देखिए दोस्तों सब कुछ डालने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पे हम क्लिक करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आ रहा है डाटा सेव सक्सेसफुली, ओके पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे फिर से क्लिक करेंगे और यहाँ पे बोल रहा है कि please enter name of school. अब देखिए आपका जो है यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन पे आ गए हैं। अब एजुकेशन क्वालिफिकेशन में क्या-क्या डालना है सारी चीज़ें हम लोग देख लेते हैं एक बार, ठीक है। देखिए सबसे पहले एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे आ गया है आपका ग्रीन वाला, उसके बाद वैकेंसी सिलेक्शन पे आएगा, फिर पेमेंट पे आएगा। तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा नेम ऑफ स्कूल, अपने स्कूल का नाम देना है जहाँ से आपने मैट्रिक किया है, ठीक है। Please enter name of school, matric जहाँ से किए हैं उसी को डालिएगा, ठीक है, मार्कशीट में देख के। फिर आपके बोर्ड का नाम डालिएगा, जैसे कि बहुत से लोग झारखंड बोर्ड से हैं तो जैक बोर्ड लिखिएगा, बहुत से लोग आप लोग जो हैं सीबीएसई से हैं तो सीबीएसई सेलेक्ट कीजिएगा। फिर पासिंग ईयर देना है कि किस वर्ष आपने मैट्रिक की परीक्षा पास की है, यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है इस तरह से, ठीक है। जब भी पास किए हैं सत्रह, अठारह, पंद्रह, बारह, ठीक है। यहाँ पे फिर अपना परसेंटेज देना है, आपने ग्रेजुएशन के परसेंटेज कितने हैं, ठीक है। अगर आपने ग्रेजुएशन नहीं किया है तो कोई बात नहीं, छोड़ दीजिएगा इसको। परसेंटेज ग्रेजुएशन देना है। अगर फिर आपका डिवीज़न पूछा जाएगा कि आप किस डिवीज़न से हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो फर्स्ट आपका जो भी ग्रेजुएशन का परसेंटेज है। फिर आपको date of issue certificate, date of issue certificate में आप उसी डेट को डालिएगा जिस डेट का आपका जो है रिजल्ट जारी हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है इस कैलेंडर के ऑप्शन को छू के। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है आपका यहाँ पे अकेडमिक डिटेल। अकेडमिक डिटेल में आपको देना है इसेंशियल क्वालिफिकेशन, आपको सेलेक्ट कर लेना है कि डिप्लोमा, आईटीआई, डिप्लोमा या आईटीआई इलेक्ट्रिकल, आईटीआई प्लम्बिंग वाले भी यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, ठीक ना। तो डिप्लोमा डिग्री इन मैकेनिकल, फिर डिप्लोमा डिग्री जो भी है आपका वो चीज़ आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए फिलहाल तो मैं आपको कोई एक, अ, यहाँ पे डिप्लोमा आईटीआई इलेक्ट्रिकल में क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है। आगे देख लेते हैं तो यहाँ पे फिर अपना नेम ऑफ द इंस्टीट्यूट का नाम देना है जहाँ से आपने ये डिग्री हासिल किया है। फिर आपको बोर्ड यूनिवर्सिटी का नाम देना है। फिर यहाँ पे पासिंग ईयर देना है कि आपने किस वर्ष पास किया है, ठीक है। ये पासिंग ईयर आपने डिप्लोमा जो डिग्री है आईटीआई वो कब पास किए हैं। फिर यहाँ पे परसेंटेज देना है, परसेंटेज ग्रेड, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे मैंने टेंथ का परसेंटेज देना था और मैंने ग्रेजुएशन पढ़ दिया है, ग्रेडेशन को मैंने जल्दीबाजी में, ठीक है। तो यहाँ पे अपना टेंथ का परसेंटेज देना है या फिर ग्रेड देना है, ठीक है। सीजीपी अगर आपका है तो सीजीपीए दे सकते हैं और परसेंटेज है तो परसेंटेज दीजिएगा। जैक बोर्ड के हैं तो परसेंटेज ही आएगा टेंथ का। मैंने सॉरी मैंने ग्रेजुएशन बोल दिया, फिर से मैं बता रहा हूँ सॉरी। और इसके लिए आपको सब कुछ डालने के बाद फिर से सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम आपको करके दिखाते हैं। तो देखिए सब कुछ मैंने डाल दिया है एंड सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। अब देखिए आपका डाटा सेव हो गया है, ठीक है। डाटा सेव सक्सेसफुली, ओके पे फिर से क्लिक करना है। अब आप देखिए आपका जो ग्रीन वाला बटन है वह वैकेंसी सिलेक्शन पे आ गया होगा। तो चलिए अब आपको यहाँ पे दिखते हैं। देखिए सबसे पहले इसको ऊपर उठाएंगे तो यहाँ पे आपका वैकेंसी वाले पे आ गया है। वैकेंसी टाइप आपको यहाँ पे देना है रेगुलर, वैकेंसी टाइप रेगुलर पे आप क्लिक कर सकते हैं या फिर बोथ। तो मैं बोथ पे क्लिक कर लेता हूँ। There is no seat vacancy for both selected category, तो यहाँ पे रेगुलर पे ही क्लिक करना होगा। बोथ मतलब कि बैकलॉग, ठीक है। तो जनरल कोटा से अगर आप हैं तो बैकलॉग पे नहीं अप्लाई कर पाएंगे। बैकलॉग केवल एस टी, एस सी और ओबीसी के लिए होता है, ठीक है। रेगुलर है तो आप जनरल से हैं तो केवल रेगुलर के लिए ही अप्लाई कर पाएंगे। फिर देखिए यहाँ पे पोस्ट सिलेक्शन, तो आप अपना पोस्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो स्ट्रीट लाइट इंस्पेक्टर हम सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे पूछा गया है कि have you applied and made payment for Jharkhand diploma previously, तो हम कर देते हैं नो, ठीक है। अगर आपने अप्लाई किया होगा इससे पहले तो यस कीजिएगा और नहीं मैंने नहीं किया है तो नो कर देता हूँ, ठीक है। आगे देख लेते हैं। तो यहाँ पे फिर सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अगर आपने इससे पहले अप्लाई किया है तो आपको पेमेंट नहीं लगने वाला है, ठीक है। तो चलिए सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अगर आप येस पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए अपना पुराना जो रजिस्ट्रेशन नंबर था, एप्लीकेशन नंबर देना पड़ेगा, ठीक है। नंबर ऑफ प्रीवियस एप्लीकेशन, फिर कंप्लीट आपका नेम देना पड़ेगा, डेट ऑफ बर्थ देना पड़ेगा और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना पड़ेगा। और अगर आपने पेमेंट पहली बार फॉर्म को भर रहे हैं तो सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो चलिए सेव एंड नेक्स्ट पे हम क्लिक करते हैं। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे डाटा सेव सक्सेसफुली आ गया और आपका जो है अंतिम आ गया पेमेंट का ऑप्शन, पेमेंट डिटेल। यहाँ पे आपको इस पर क्लिक करना है।
ठीक है, उसके बाद ये कैप्चा कोड डालना है, उसके बाद पेमेंट के लिए आगे बढ़ना है। तो चलिए हम लोग डाल लेते हैं और फिर सबमिट के बटन पे क्लिक करते हैं। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे आ गया कि your application form has been successfully submit हो गया है। यहाँ पे हम इसको कट कर देंगे या फिर क्लोज के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शन दे रहा है, प्रिंट का ऑप्शन दे रहा है प्रिंट। ठीक है, तो चलिए पहले हम प्रिंट ले लेते हैं, उसके बाद आपको एप्लीकेशन डिटेल दिखाते हैं। और मैंने ये हाइड किया है सिक्योरिटी पर्पज़ के कारण। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे देखिए प्रिंट का ऑप्शन है राइट साइड में, इस प्रिंट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। प्रिंट के ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके प्रिंट करने के लिए ऑप्शन दे देगा। तो फिलहाल मैंने प्रिंट के ऑप्शन को बंद कर रखा है, इसको ऑन कर लूँगा अभी। और यहाँ से पेमेंट ले सकते हैं आप लोग। उसके बाद आप लोग एक बार फॉर्म को अच्छे से चेक कर लीजिएगा। एप्लीकेशन डिटेल चेक करने के बाद आपको वन हंड्रेड रुपीज़ पेमेंट करना है। ठीक है, पेमेंट करने के लिए अब आपको क्या करना पड़ेगा, तो आज जैसे फॉर्म भरे हैं उसके 24 घंटे बाद यानी कि कल आप पेमेंट कर दीजिएगा। अब यहाँ से निकलने के लिए आप लॉग आउट पे क्लिक कर लीजिएगा, इस तरह से लॉग आउट का जो ऑप्शन है, ठीक है, यहाँ पे। और 24 घंटे बाद क्या करना है वो चीज़ मैं दिखा देता हूँ। फिर से आपको इसी वेबसाइट पे आ जाना है, ठीक है, यहीं पे, और लॉगिन पे आपको लॉगिन कर लेना है। आपको ईमेल आईडी पे लॉगिन और पासवर्ड दोनों मिल जाएगा, यूजर आईडी और पासवर्ड। ठीक है, तो इस तरह से लॉगिन कर लेना है। ठीक है, उसके बाद आपको देखिए यहाँ पे कुछ गलत हुआ है, तो फिर से इस तरह से लॉगिन हो जाएंगे और 24 घंटे के बाद आपको पेमेंट का ऑप्शन दे देगा, वहाँ से आप लोग पेमेंट भी कर लीजिएगा। ठीक है, तो I hope कि आपको वीडियो पूरा समझ में आ गया है। और नेक्स्ट आप लोग जो है पेमेंट भी कर लीजिएगा इस टाइप से। और अगर आपका कोई दोस्त इस तरह से वैकेंसी को भरना चाहता है खुद से, तो प्लीज़ उन तक वीडियो को शेयर कीजिएगा, इससे आपका समय पैसा दोनों बचेगा। ठीक है, और यहाँ पे फोटो सिग्नेचर का कहीं पर भी ऑप्शन में तो अभी तक नहीं आया, एंड 24 घंटे बाद ये पता चल जाएगा जब आप पेमेंट करेंगे। तो I hope कि आपको पेमेंट का में भी आपको फोटो और सिग्नेचर नहीं आएगा। ठीक है, तो दोस्तों अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा। और यहाँ पे झारखंड के हर एक प्राइवेट और गवर्नमेंट जॉब की अपडेट दी जाएगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बाकी ऑल the best, अच्छे से तैयारी करें। Thank you and selection लें।